Khargone जिले से सनसनीखेज मामला सामने आया। यहां ठगों ने artificial intelligence के जरिए वॉइस क्लोन बनाकर पेट्रोल पंप संचालक से हजारों रुपए ठग लिए। संचालक और रुपए देते उसके पहले ही उन्हें ठगी की शंका हो गई। जांच के बाद ठगी का पता लगा तो उन्होंने इंदौर क्राइम ब्रांच को ऑनलाइन इसकी शिकायत की। साइबर अपराधियों ने बेटी के नाम पर पेट्रोल पंप संचालक को ठगा। इस घटना के बाद जहां परिवार डर गया तो पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। इधर इस गंभीर मामले के बाद परिजन और रिश्तेदार लोग से अपील कर रहे हैं कि बढ़ते हुए साइबर क्राइम से सतर्क रहें। वॉइस क्लोन के मामले से समाज में चिंता बढ़ गई है। बिना कंफर्म किए कोई पैसा ऑनलाइन ना करें।
आठ साढ़े आठ बजे मेरे मोबाइल पे फ़ोन आया था। मैं सोया हुआ था, मैंने फ़ोन उठाया तो कह क्या नमामि भंडारी के यहाँ से बोल रहे हैं आप? मैं कहा हाँ। तो कि नमामि भंडारी आपकी लड़की है? मैंने कहा हाँ। क्योंकि उसने और उसकी तीन सहेलियों ने इंदौर के एक लड़के के साथ कहीं गबन करा बीस लाख का।
अरेस्ट कर लिया। तो हमने अरेस्ट।
उनमें उसके उसमें हमने उनको अरेस्ट करा है।
बोले फिर अपनी बच्ची को छुड़ाने के लिए आप क्या करोगे? तो मैंने कहा आप बताइए मैं क्या करूँ? तो बोले आप आपको तीस हज़ार पचास हज़ार कितने दे सकते हो? और बोलते हमारे अकाउंट में पचास हज़ार डलवाइए। फिर उसी टाइप मेरे को तो उन्होंने बोल दिया किसी से बात नहीं करोगे, किसी को मोबाइल नहीं करोगे। तो मेरे को पूरे उन्होंने ढाई घंटे पूरे टाइम मोबाइल चालू रखा, तो मैं किसी को फ़ोन वगैरह कर ही नहीं पाई। मैंने जैसे तैसे अपने फैमिली में कुछ मैसेज देके बिना बताए हुए कि मुझे कुछ अर्जेंट काम है, तो पैसे डलवाए। और जैसे ही पैसे डाले वो लोग बोलते दस मिनट बाद छोड़ेंगे बेटी को, फिर उन्होंने नहीं छोड़ा और बोलते फिर और पैसे डालो। इस बीच में मेरी फैमिली को पता चला, सब आके इकट्ठा हुए। हॉस्टल में बेटी को कॉल किया, मिलने गए तो वो तो वहीं पे आराम से अपने रूम में सोई हुई थी।
प्रवीण पाल हमारे साथ जुड़ गए संवाददाता अधिक जानकारी के साथ इस खबर पर। प्रवीण, अपडेट करिए इस पूरे मामले को लेकर।
जी प्रयाग, मैं आपको बता दूं कि Khargone जिले में एक ये साइबर क्राइम से जुड़ा हुआ एक नया मामला सामने आया, जिसमें एक Khargone निवासी जो व्यापारी है यहाँ पे श्याम भंडारी और उनकी जो ब्याहता पत्नी है ममता भंडारी, उनके साथ एक अजीब तरह से fraud किया गया है, जिसमें उनको व्हाट्सएप कॉलिंग करके ये बताया गया कि उनकी जो बालिका इंदौर में पढ़ रही है उसको सीबीआई द्वारा गिरफ्तार करके ले जाया गया है और उस, उसके बाद में उन्होंने उसके उनसे पैसे की डिमांड की और उनके द्वारा जो पचास हजार रुपए बाद में डाले गए तो तुरंत जो सत्तर हजार रुपए की फिर डिमांड की गई और जो परिजनों ने जैसे इनसे संपर्क बांधा तो पता चला कि जो लड़की है इनकी जो पढ़ती थी इंदौर में वो अपने हॉस्टल में ही मौजूद है और जो है कि ये fraud के तरीके से उनसे पैसा मांगा जा रहा था।
हम्म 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 हम्म।
प्रयाग।
शुक्रिया आपका प्रवीण जानकारी और इस पूरी बातचीत के लिए।